पिकनिक आलमपूर नाम के गव में शुबम नाम का व्यक्ति रहता था उसकी सोच हमेशा अजीब और गरीब होती थी एक दिन वो घर पर अपने कुट्टे से ऐसा करने लगा तो वो कुट्टा भी करके भूखने लगा तब अपने पिता जी से शुबम देखा पिता जी मैं धीरे धीरे कुट्टों की बोली सीख रहा हूँ बहुत ही जल्द मैं इनकी बोली पूरी तरह सीख जाओंगा क्या आप जानते हो कि वो कुट्टा क्या बोल रहा है अरे कमबक ये क्या कर रहा है तु अरे तुम कुट्टों की बोली सीख करोगे क्या क्या तु जानता है कि वो कुट्टा क्या कह रहा है वो कह रहा है नाला एक कमबक तु किसी काम का नहीं है बेकार है यू तुमें गाली दे रहा है वो कुट्टा क्या कर दोनों चलेगे ठत, इन दोनों को तो कोई कुछ नया सीखे, कुछ नया हासिल करना चाहे, तो इनको पसंद ही नहीं है यो बात नहीं बनने वाली, मुझे कुछ नया हासिल करना होगा, यो सोच कर वो जंगल में चला गया, और वहाँ तपस करने लगा ओम, ओम तब ही एक स्वामी जी वहां पहुंचे बेटे तुमारे तपस में विखन डाला तुम बुरा ना मानना ये पेड मेरा है मैं इसी पेड के नीचे बैठ कर तपस करता हूँ मेरा फोन का बैलन्स खतम हो गया था तो मैं रीचार्ज करने चला गया था वैसे तुम क्यों तपस कर रहे हो बेटा अरे स्वामी जी ये क्यों डिस्टब कर रहे हैं आप जाकर किसी पेड के नीचे बैठ कर तपस कर सकते हो ना मैं चाहता हूँ कि जैसे मुझे मनुझे दिखाई देते हैं भूत प्रेत राक्षस सब वैसे ही दिखाई दे मुझे यही मेरी इच्छा है मैं इसी लिए तपस कर रहा हूँ अरे इतनी सी बात के लिए तुम भगवान को क्यों डिस्टब करते हो तुम मुझे पांच हजार रुपे गूगूल पे कर दो और स्विगई में मेरे लिए अच्छा खाना ओडर कर दो तो मैं तुम्हें ये वर्दे सकता हूँ ये क्या स्वामी जी ये फोन, रीचार्ज, स्विगई, गूगल पे ये सब क्या है तब स्वामी जी तुरंत एक भूत में बदल गया ये देखकर शुबम दर गया क्यों तुम भूत को देखना चाते थे ना अब दिखाई दे रहा है तो डरते क्यों हो मुझे तुमारी ये इच्छा बहुत अच्छा लगा मैं कोई स्वामी जी नहीं हूँ मैं एक भूत हूँ अब से तुमें भूत प्रेत पिशास सब दिखाई देंगे वल्कम टू आवर वर्ल्ड कैकर रायफ हो गया वो जब गौन लौट रहा था तो उसने देखा कि आदमियों के बीच में बहुत सारे भूत थे ये देखकर वो बहुत खुश हुआ एक बस्टॉप पर वो खड़ा होकर पास खड़े लड़की से देखे आपके पास एक भूत खड़ा है और वो आपको छू कर अश्लील हरकतें कर रहा है देख लीजिए उस लड़की ने पीछे मुड़कर देखा और शुभम को जोर से थपड मारा तभी एक गर्ती बाइक में एक भूतनी के साथ आया और वहां रुका हाई रिटा सौरी देर हो गई ओ आकर बैड़ जाओ फिल्म के लिए देर हो रही है क्यों भई तुम तो भूतनी के साथ आये हो लगता है वो तुमारी पतनी है पतनी के मरते ही दूसरी औरत के साथ तुम संबंद बढाते हो बेशरम तब उस आदमी ने शुबम को खींच के एक थपड मारा अरे तो है कौन मेरी पतनी चाहे मरे याद जीए तुम्हें इससे क्या लेना देना मेरे निजी मामला से तुम्हें क्या लेना देना लगता है ये कोई पागल है हेमन अभी अभी कहरा आता मेरे पीछे भी कोई भूत है निकम्मा चलो यो वे दोनों चले गए शादी के शुरू के दिनों में ये अच्छा था बाद में इसे औरतों की आदत पड़ गई कमीना नालायक निकम्मा बेटा तुम चाहे जितना मर्जी कहो कोई फाइदा नहीं है हम किसी को दिखाई नहीं देते न धत ये क्या मैंने सोचा कि भूत दिखाई दे रहे हैं कहूंगा तो सब खुश होकर मुझे हार पैनाएंगे पर यहां तो उल्टा हो रहा है लगता है कि ये वर्दान बेकार है मुझे इस वर्दान की जरूरत नहीं है एक दिन शुभम अपने परिवार के साथ नौ में जा रहा था बेटे आज तुमारे सीनू मामा ने हम सब के लिए पिकनिक का प्रबंद किया है हम सब वहीं जा रहे है ये लोग जब वहां पहुंचे तब सीनू और उसकी पतनी खाना वगरा तयार करके इनकी राह देख रहे थे लेकिन उनके पीछे ही दो राक्षस खड़े थे उन दोनों को देखकर क्यों रे कमीनो कमबक तो तुम दोनों का यहां क्या काम यहां से दफा हो जाओ वरना चपल से मारूंगा ये बात सुनकर सीनू और उसकी पतनी दंग रहे गए पिता जी ने तब शुबन को जोर से थपड मारा और क्यों रे कमबक दिमाग खराब है क्या उन्होंने हमें खाने पर बुलाया और तुम उन्हें ही गाली दे रहे हो अरे सीनू तुम बुरा ना मानना आजकल ये बड़े अजीब हो गरीब हरकतें कर रहा है लगता है इसे डॉक्टर को दिखाना पड़ेगा ये बात नहीं है पिता जी इन दोनों के पीछे दो राक्षस खड़े हैं मैं उन्हें डांट रहा था देखो बेटा ज्यादा बक्वास की तो बोरी में डाल कर तुम्हें नदी में फैंक दूँगा चुप चाप आकर खाना खाओ यों सब खाने लगे तो सीनो और उसकी पत्नी खाना परोस रहे थे वे शुभम को परोस रहे थे कि तभी उनके पीछे राक्षस भी आकर शुभम को परोसने लगे अरे शरम नहीं आती तुम दोनों को उमारी शकल देखके मुझे घिन होता है जो दफाओ जो यहां से अगर तुम लोगों ने परोसा तो मैं खाऊंगा नहीं अरे शरम करो जो यहां से तब सीनो और उसकी पत्नी को बहुत गुसाया उन दोनों ने शुभम को पकड़ के खूब मारा अरे ना मारो ना मारो मैं आप लोगों को नहीं उन दोनों राक्षसों को गाली दे रहा था कहकर चिलाने लगा पर उन सब को वहां पर कोई दिखाई नहीं दिया तब शुभम वहां से उठकर अलग खड़ा हुआ मैं एक बड़ा आईना लेकर वहां पहुँचा पिता जी मैंने जब कहा कि यहां पर राक्षस हैं आप लोगों ने विश्वास नहीं किया न कहते हैं कि आईने में राक्षस दिखाई देते हैं अब आप सब ध्यान से देखिए क्या आप लोगों को राक्षस दिखाई दे रहे हैं पिता जी मेरे इस अजीबो गरीब सोच के वज़े से बहुत खत्रा हो सकता है। मैं तुरंट जाकर उस वर्दान को वापस दे कर आता हूँ। यूँ उसने जंगल में आकर देखा तो वहाँ सचमुझ का एक साधू तपस कर रहा था। भूत कहते हो अगर मैंने तुम्हें श्राब दिया तो तुम सुनामी में बह जाओगे। तब शुबम ने जो कुछ हुआ सब सौमी जी को बताया। जिस वर्द को हम संभाल नहीं सकते ऐसा वर्द मांगना अपने प्राणों के लिए हानिकारक हो सकता है। अब से तुम्हें ऐसे भूत नहीं दिखाए देंगे। जाओ कहकर उस पे मंतर जल छिड़का, शुबम ने उन्हें प्रणाम किया और वहां से चला गया। पानी पूरी चोर सूरज नगर नाम के गव में बिट्टू नाम का पानी पूरी बेशने वाला रहता था। उस गव में और भी बहुत सारे पानी पूरी बेशने वाले थे पर इसका धन्दा खूब चल रहा था। वो अपना धन्दा बढ़ाने के लिए नया नया तक्निक दूनता रहता था। एक दिन बिट्टू अपने कस्टमर्स को पानी पूरी दे रहा था कि वहाँ सूरज आया। भाईया जेब में पैसे नहीं है अगर तुम सो रुपे का पानी पूरी उधार दोगे तो मैं खाऊंगा। तुम मुझे पानी पूरी नहीं दोगे तो मैं पैसे दे दूगा भाईया थीक है ये सुनकर भिट्टू। अरे कौन हो तुम लगता है इस गौ में नये आये हो सौ रुपे के पानी पूरी खाऊंगे। तुम क्या बकासुर के चचेरे भाई हो भाईया तुम डांड तो रहे हो पर ये नहीं बता रहे कि तुम मुझे पानी पूरी दोगे या नहीं। क्या दूँ एक तो भीक मांगते हो उसके भी अकड़ चलो जाओ यहां से। भाईया तेरा पीछा ना मैं छोड़ूँगा भाईया मैं तुम मुझे पानी पूरी नहीं दोगे तो मैं जानता हूँ कि तुम से कैसे वसूल करना है। हर रोज कम से कम तुमारे ठेले से एक पानी पूरी चुराऊंगा कहकर चला गया। अगले दिन से जब बाकी ग्रहत पानी पूरी खाते थे तो सूरज पीछे से आकर चुपचा पानी पूरी खाने लगा। ये देखकर बिट्टू अरे कमीने तुझे चोरी करने के लिए कुछ और नहीं मिला। मेरे पानी पूरी चुराते हो। मारो इसे। पानी पूरी चौर इसके हाथ पाउंग तोड़ लो। ये बात सुनकर कस्टमर से सब मिलकर सूरज कुमारा बेचारा मार खाकर सूरज वहाँ से चला गया। अगले दिन बिट्टू कस्टमर से हाई फ्रेंड्स आज पानी पूरी का ठेला लगा कर पूरा एक साल हो गया है। इस अवसर पर मैं आप सबसे एक सवाल पुछता हूँ। जो इस सवाल का सही जवाब देगा उसे एक महिने के लिए पानी पूरी मुफ्त में दूँगा। तो सवाल ये है कि वैसे इस पानी को सबसे पहले किस ने और क्यों बनाया। अरे एक कॉनसी बड़ी बात है कोई घर पर पूरी बना रहा होगा और वो छोटा बन गया होगा। ये देखकर उसके बेटे ने उसमें पानी डाला होगा। ये देखकर उसके पिता जी को पानी पूरी का आइडिया आ गया इतने में वहां आकर सूरज कस्टमर्स के प्लेट से पानी पूरी को चुरा कर खाया भाई साब आपने गलत जवाब दिया मैं सही जवाब जानता हूँ क्यों रे पानी पूरी चोर एक तो तुम मेरा पानी पूरी चुरा कर खाते हो उपर से मेरा जवाब गलत बोलते हो बाई साब मैं मानता हूँ कि मैं चोर हूँ पर ये जवाब गलत है कई सदी पहले लोगों में एक अजीब बिमारी हुई तब राजा ने कोई चटपटादार आहार तयार करने के लिए कहा था तब राजवादी ने बहुत सोचा और कई किसम के मसाले डाल कर ये पानी पूरी बनाया ये सुनकर बिटू तेरा सर कोई भी करे पर मेरे जैसा पानी पूरी कोई नहीं बना सकता जो एक बार यहाँ आ जाए फिर किसी और दुकान पर नहीं जाता मैं वही सीक्रेट तो जानने के लिए आया था ये पानी पूरी और इसका बनाने का रहसे ये क्या है आज कल कोई में नशीले पदार्थ बेशने का बहुत काम चलने लगा है सी बिए ने जांच परताल के लिए मुझे भेजा है इस बिट्टू के पानी पूरी में वो नशीले पदार्थ मिले है ये देखे ये बिट्टू इस पानी पूरी में नशीले पदार्थ मिला कर बेच रहा है इतना ही नहीं ये सारे राज्य के लिए ये ही नशीले पदार्थ का डिस्ट्रिबूटर है ये सुनकर बिट्टू अरे तु है कौन? यूँ जूट बोल रहे हो? ये पता नहीं कौन है ये जान बुछकर मेरा धंदा ठप कराने के लिए नाटक कर रहा है इस घटिया पानी पूरी चोर की बातों पर ना आईए आप लोग तभी वहां पहुंचकर ऐसा है अरे कौन है चोर? ये CBA के बहुत बेड़े अफसर है हर रोज तुमारे पास आकर पानी पूरी के सैंपूर लेकर जा रहे थे अभी अभी फॉरंसिक रिपोर्ट आया है अब बच्चु तुम फस गए हो? तुम बार नहीं जा सकते ये बात सुनकर बिट्टू अरे गुंडो आजाओ हमला करो कहते हैं कोई CBA वाले हैं इनके खाल उधेर दो तभी कुछ गुंडे आकर सूरज को मारने वाले थे कि लोग, S.I. सूरज सब मिलकर बिट्टू और उसके आदमियों को खुब मारने लगे पुलिस ने बिट्टू को अरस्ट किया और जेल में डाल दिया लोगों ने सूरज को धन्यवाद कहा